तो आज हम सरवाइव करने वाले हैं 100 Days as a creeper. तो ये कहानी है काफी ज्यादा पुरानी, जहाँ पे मैं था एक मासूम सा विलेजर एंड मुझे मैजिक सीखने का काफी ज्यादा शौक था, बट मेरे पूरे विलेज में कोई भी ऐसा नहीं था जो कि मुझे मैजिक सिखा सके, इसलिए मैं बहुत ज्यादा मायूस हो चुका था। लेकिन एक रात अचानक से एक विच मेरे पास आई एंड उसने मुझसे कहा कि वो मुझे मैजिक सिखा सकती है, लेकिन उसके लिए मुझे उसके साथ उसकी विच हट पर चलना पड़ेगा। एंड क्योंकि मुझे मैजिक सीखने को मिल रहा था इसलिए खुशी खुशी मैं उसके हट पे जाने के लिए राजी हो गया। बट जैसे मैं उसके हट पे पहुंचा, विच ने अचानक से मुझ पे एक पोशन छिड़क दिया, जिस वजह से मैं उधर ही बेहोश हो गया। एंड जैसे मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि मैं सीधा एक विलेजर से creeper बन चुका था एंड मैं पहुंच चुका था एक पिलेजर आउटपोस्ट पे। एंड पिलेजर और विच की बात सुनने पे मुझे पता चला कि इस विच ने जो है हमें पिलेजर्स को बेच दी है ताकि ये लोग हमारा इस्तेमाल करके विलेज को फोड़ सके एंड मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता था, इसलिए मैं वहां से जैसे तैसे करके भाग गया। एंड यहाँ से मुझे मिले मेरे टोटल चार गोल्स, जहाँ पे सबसे पहले मुझे अपने लिए एक प्यारा और खूबसूरत सा हाउस बनाना है, सेकंड मुझे अपने लिए एक फुल्ली इंचेंटेड नेथरेट का आर्मर बनाना है, थर्ड मुझे इन पिलेजर्स के आउटपोस्ट में जाके इन्हें पीटना है एंड फाइनली मुझे इस विच से अपना बदला लेना है। तो डे वन को creeper बन के पिलेजर आउटपोस्ट से भागने के बाद मैं सीधा पहुंच चुका था एक बढ़िया से प्लेन्स वाले बायोम में। एंड मेरे जस्ट सामने यहाँ पे एक पेड़ था, तो मैं फटाफट से पेड़ के पास पहुंच गया एंड वहाँ पे पहुंच के मैंने यहाँ से कुछ लॉक्स को चॉप करना स्टार्ट कर दिया एंड उनका प्लैंक्स बना के मैंने अपने लिए क्राफ्टिंग टेबल बना दिया एंड उसकी हेल्प से मैंने अपने लिए एक वुडन की पिकैक्स बना दिया। एंड थोड़ा सा नीचे डिगिंग करते ही फाइनली मुझे यहाँ से कुछ स्टोन भी मिल चुके थे। मैंने यहाँ से फटाफट से कुछ स्टोन को माइन कर लिया एंड उन सारे स्टोन की हेल्प से मैंने अपने लिए एक स्टोन की पिकैक्स और एक स्टोन की एक्स बना दिया। एंड मुझे अभी थोड़ी बहुत खाने की भी जरूरत थी एंड तभी मुझे यहाँ पे कुछ पिग्स दिख गए, कुछ शिप्स दिख गए जिनको मैं मार के थोड़ा बहुत फूड कलेक्ट करने लग गया। बट तभी मुझे याद आया कि मैं तो एक creeper हूँ एंड मेरे पास एक ब्लास्ट करने वाली एबिलिटी है जिससे मैं किसी को भी फोड़ सकता हूँ। एंड सामने की तरफ ही मुझे यहाँ पे एक काऊ का झुंड दिखा, जहाँ पे पहुंच के मैंने अपनी ब्लास्ट वाली एबिलिटी का इस्तेमाल किया एंड मुझे यहाँ से इजीली फूड भी मिल गया। एंड ऐसे अपनी ब्लास्ट वाली एबिलिटी का इस्तेमाल करते हुए मैं यहाँ पे फूड को कलेक्ट करने लग गया। एंड ऐसे मैं यहाँ पे चिकन्स को मार ही रहा था कि तभी मैंने देखा कि हमारे जस्ट सामने था यहाँ पे एक डेजर्ट टेम्पल। हमें डे वन के अंदर एक डेजर्ट टेम्पल मिल चुका था, इसलिए बिना देरी करते हुए मैं फटाफट से डेजर्ट टेम्पल के अंदर चले गया। एंड थोड़ा बहुत डिगिंग करते ही फाइनली मुझे यहाँ पे एक चेस्ट मिल गई, जिसको चेकआउट करने पे यहाँ से मुझे थोड़े बहुत गोल्ड मिले, कुछ बोन्स मिले, कुछ स्ट्रिंग्स मिल गए। दूसरी चेस्ट को चेकआउट करने पे यहाँ से मुझे गोल्डन एप्पल मिला। तीसरी चेस्ट में से मुझे दो और गोल्डन एप्पल मिल गए एंड लास्ट वाली चेस्ट में से मुझे कुछ एमरल्ड, कुछ गन पाउडर मिल गए। एंड मेरे डेजर्ट टेम्पल से बाहर आने तक यहाँ पे ऑलरेडी रात हो चुकी थी। एंड वैसे तो हम creeper थे, हमें सोने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी, बट मेरे पास और कुछ काम करने को था नहीं, इसलिए मुझे यहाँ पे सामने की तरफ एक शिप दिख गई जिसको मार के मुझे एक वुल मिल गया। एंड उसकी हेल्प से मैंने अपने लिए फाइनली एक बेड बना लिया एंड मैं सीधा चले गया सोने के लिए। नेक्स्ट डे की सुबह होते ही मैंने सबसे पहले अपने लिए एक फर्नेस बना दिया एंड मैं जितना भी फूड कलेक्ट करके लेके आया था उसे मैंने कुक करने के लिए रख दिया। एंड जैसे मेरे सारे फूड यहाँ पे कुक हो चुके थे तो मैंने फटाफट से उसे खा के अपने हंगर बार को फुल कर लिया। एंड तभी मुझे ऐसे कुछ शुगर केन्स भी मिल गए जिसे मैंने कलेक्ट कर लिया, ये अपने को फ्यूचर में काम आएगा। अपने टेम्पल के जस्ट सामने मुझे यहाँ पे केव मिल चुकी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ी बहुत माइनिंग कर ली जाए। एंड हमें अपने वर्ल्ड का पहला आयरन भी मिल चुका था जिसे मैंने फटाफट से माइन कर लिया। एंड आगे मुझे यहाँ से भर भर के इजीली काफी सारा आयरन मिलते जा रहा था जिसे मैं एक एक करके माइन करते जा रहा था। एंड ये केव में आयरन की बिल्कुल भी कमी नहीं थी।
आयरन माइन करते करते मुझे साथ यहाँ से काफी सारा कोल भी मिल गया, जिसे भी मैंने माइन कर लिया। ये अपने को आयरन स्मेल्ट करते टाइम पे काम आएगा। एंड तभी मुझे यहाँ पे एक हड्डी बड्डी यानी कि एक स्केलेटन मिल गया जो कि सबको मारते रहता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इससे थोड़ा बहुत बदला लिया जाए, इसलिए बड़े प्यार से मैं उसके जस्ट नीचे खड़े रहा एंड दो फटाके बजाते ही मैंने उसको मार के सबका बदला ले लिया।
खत्म, बाय बाय, टाटा।
एंड काफी देर तक काफी सारा आयरन माइन करने के बाद मैंने अपने लिए यहाँ पे कुछ फर्नेसेस बना दिए, जिसमें मेरे पास जितना भी आयरन था उसे मैंने थोड़ा थोड़ा करके तीनों फर्नेस में स्मेल्ट करने के लिए रख दिया। एंड सारे आयरन स्मेल्ट होते ही मैंने फटाफट से सारे आयरन को कलेक्ट कर लिया एंड उसकी हेल्प से सबसे पहले अपने लिए एक आयरन की पिकैक्स, एक स्वॉर्ड, एक एक्स बना दिया। एंड बचे हुए आयरन की हेल्प से मैंने फटाफट से अपने लिए एक फुल्ली आयरन का आर्मर भी क्राफ्ट कर लिया। एंड इसी के साथ अब अपने पास एक फुल्ली आयरन का आर्मर आ चुका था।
Nice.
केव में घूमते घूमते गए मैं यहाँ पे एक रवीन में पहुंच चुका था, जहाँ पे थोड़ा आगे बढ़ते मैंने देखा कि मुझे यहाँ पे मिल चुकी थी एक प्यारी सी एक्सोलोटल। तो मैंने सोचा क्यों ना इसको अपना पेट बना लिया जाए, बट बकेट बनाने के लिए मेरे पास आयरन खत्म हो चुके थे, इसलिए मैंने सबसे पहले यहाँ से कुछ आयरन को माइन किया एंड उसे स्मेल्ट करके मैंने अपने लिए एक बकेट बना दिया, जिसमें मैंने अपने प्यारे से एक्सोलोटल को कलेक्ट कर लिया। रवीन में थोड़ा आगे बढ़ते मुझे यहाँ से थोड़ा बहुत गोल्ड मिल गया, जिसे मैंने फटाफट से माइन कर लिया। एंड तभी मुझे यहाँ पे एक परेशान आत्मा यानी कि एक ज़ॉम्बी मिला, जिसको मार के मैंने उसकी परेशानी को दूर करके उसकी आत्मा को मुक्त कर दिया। एंड आगे मुझे यहाँ से थोड़ा बहुत और गोल्ड मिल गया। एंड रवीन में थोड़ा आगे बढ़ते गए मैं फिर से केव में पहुंच चुका था, जहाँ पे थोड़ा आगे बढ़ते गए मुझे यहाँ पे एक माइन शाफ्ट मिल चुकी थी। तो मैं फटाफट से माइन शाफ्ट के अंदर चले गया। अंदर पहुंचते मुझे यहाँ पे एक चेस्ट मिली, जिसमें से मुझे कुछ लैपिस लजुली, कुछ टॉर्चेस, कुछ कोल और एक चैनलिंग की बुक मिल गई। एंड इसके जस्ट सामने मुझे यहाँ पे एक और एक चेस्ट मिली, जिसमें से मुझे और भी काफी सारे टॉर्चेस, कुछ कोल्स और कुछ ग्लो बेरीज मिल गए। एंड तभी मुझे यहाँ पे अपना बिछड़ा हुआ दोस्त यानी कि मेरे जैसा दिखने वाला एक creeper मिल गया, तो सेल्फी लेना तो बनता है। माइनशाफ्ट में आगे बढ़ते गए मुझे यहाँ पे एक ओपन एमेथिस्ट का जियोड मिल चुका था, जहाँ पे पहुंच के मैंने सबसे पहले यहाँ से कुछ एमेथिस्ट के शार्ट्स को कलेक्ट कर लिया। एंड साथ ही थोड़ा बहुत डेकोरेशन करने के लिए मैंने यहाँ से कुछ एमेथिस्ट के ब्लॉक्स को भी कलेक्ट कर लिया। एंड फिर मुझे एक और एक चेस्ट मिली, बट उसमें से भी मुझे सिर्फ और सिर्फ कुछ लैपिस लजुली और कुछ टॉर्चेस एंड एक नेम टैग मिल गया। एंड मुझे और कुछ ज्यादा खास माइनशाफ्ट से मिला नहीं, इसलिए मैं वापस अपने रवीन में आ गया। बट रवीन में थोड़ा आगे बढ़ते गए मुझे यहाँ पे एक ही बार में दो दो जगह डायमंड मिल चुके थे। एंड ऐसा मेरे साथ पहली बार हुआ था, तो इसी बात पे वीडियो को लाइक they दो, एम करते हैं सेवन थाउजेंड लाइक्स का।
ये कोई तरीका है भीख मांगने का?
एंड जब मैंने डायमंड को माइन करना स्टार्ट किया तो एक वेन को माइन करने पे यहाँ से मुझे टोटल आठ डायमंड्स मिले। एंड दूसरी तरफ माइन करने पे मुझे टोटल पांच डायमंड्स मिल गए। एंड गाइस एक ही बार में अब अपने पास टोटल थर्टीन डायमंड्स हो चुके हैं, तो इस बात पे लाइक तो देना बनता है। आगे मुझे ऐसे थोड़े बहुत और गोल्ड मिल गए एंड साथ ही मुझे थोड़े बहुत और रिसोर्सेज जैसे कि रेडस्टोन सब मिल गए, जिसे मैंने माइन कर लिया। एंड मैं फाइनली अपने केव से बाहर आ गया। एंड उसके बाद गाइस मैं ऐसे सीधा निकल गया अपने विलेज को ढूंढने के लिए, जहाँ पे मैं विलेजर बन के रहा करता था। एंड काफी देर तक चलने के बाद फाइनली गाइस मुझे अपना विलेज मिल चुका था। एंड यहाँ पे ऑलरेडी रात भी हो चुकी थी, इसलिए एक विलेजर के घर पे जाके उसको उठा के मैं सीधा चले गया सोने के लिए। नेक्स्ट डे की सुबह होते मैं यहाँ पे सारे विलेजर जो कि मेरे दोस्त हुआ करते थे, मैं उन सबसे बात करने लग गया ताकि वो लोग मुझे पहचान सके। बट उसमें से मुझे कोई भी पहचान नहीं रहा था, सब मुझे एज अ creeper ही समझ रहे थे।
एंड उसके बाद मैंने अपने दो विलेजर से रिक्वेस्ट किया कि वो लोग मुझे कुछ दिनों के लिए अपने विलेज में रहने दे बट उनकी सिर्फ़ एक शर्त थी कि मुझे यहाँ पे किसी भी विलेजर को नुकसान नहीं पहुंचाना था। एंड उसके बाद मैंने अपने बेस्ट फ्रेंड यानी कि आयरन गोलम से भी बात करने का ट्राई किया बट वो भी मुझे इग्नोर ही कर रहा था।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
एंड उसके बाद मैं अपने घर पे पहुँचा एंड अपनी चेस्ट में से मुझे काफ़ी सारे एप्पल्स और एक ब्रेड मिल गए एंड ये मेरा घर हुआ करता था तो मैंने अपने चेस्ट में जितना भी सामान मेरे पास था, उसे मैंने चेस्ट में ट्रांसफ़र कर दिया। एंड आगे मैं यहाँ पे अपने सारे विलेजर भाइयों की चेस्ट को भी चेकआउट करने लग गया ताकि मुझे यहाँ से कुछ अच्छा सा सामान मिल जाए, मुझे यहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें मिली। एंड काफ़ी देर ढूँढने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे मेन माल यानी कि काफ़ी सारा हेबल्स मिल गया, जिसे भी मैंने फटाफट से कलेक्ट कर लिया। एंड उन सारे हेबल्स का वीट बना के मैंने अपने लिए काफ़ी सारे ब्रेड्स बना लिए। एंड मेरे पास थोड़े बहुत शुगर केन्स थे एंड यहाँ पे ऑलरेडी कुछ शुगर केन्स लगे हुए थे तो मैंने यहाँ पे कुछ शुगर केन्स को तोड़ के यहीं पे अपने शुगर केन्स को प्लांट कर दिया ताकि हम फ्यूचर में इंचेंटमेंट टेबल सेटअप करके थोड़ी बहुत इंचेंटिंग का भी काम कर सके। एंड उसके बाद मैंने अपने लिए एक शवल बना दिया एंड मैं यहाँ से काफ़ी सारे सैंड को कलेक्ट करने लग गया। एंड अपने विलेज के जस्ट सामने यहाँ पे काफ़ी बड़ा सा लेक था तो मैंने सोचा क्यों ना सैंड की हेल्प से उसको डिवाइड करके एक छोटा सा पॉन्ड टाइप बना दिया जाए, जहाँ पे हम अपने एक्सोलोटल को रख दे एंड वो कभी गायब भी नहीं होगी। एंड थोड़ी बहुत मेहनत करके एक छोटा सा पॉन्ड टाइप बना देने के बाद मैंने अपनी प्यारी से एक्सोलोटल को अंदर छोड़ दिया एंड आई थिंक वो काफ़ी ज़्यादा खुश थी। एंड अब हम नेदर में जाने वाले थे तो मेरे पास जो डायमंड थे उसकी हेल्प से मैंने अपने लिए एक डायमंड की पिक और एक स्वॉर्ड बना दिया। एंड काफ़ी देर ढूँढने के बाद फाइनली मुझे पे लावा का पूल भी मिल चुका था, जहाँ पे पानी डाल के मैंने पूरे लावा को ऑब्सिडियन में कन्वर्ट कर दिया। एंड उसके बाद अपने डायमंड पिकेक्स की हेल्प से मैंने एक एक करके यहाँ से काफ़ी सारे ऑब्सिडियन को माइन करना स्टार्ट कर दिया। ऑब्सिडियन माइन करके मैं बाहर ही निकल रहा था कि तभी मैंने देखा कि यहाँ पे मुझे कुछ मैग्मा ब्लॉक्स एंड साथ ही कुछ नेदर रैक दिखे, जिससे मुझे लग रहा था कि यहाँ पे हो सकता है एक रुइन पोर्टल हो। एंड थोड़ा देर ऐसी माइन करते करते मैं यहाँ पे ऊपर पहुँच चुका था एंड लकीली मेरा शक यहाँ पे सही निकला क्योंकि यहाँ पे मुझे एक रुइन पोर्टल मिल चुका था। रुइन पोर्टल के पास मुझे पे एक चेस्ट मिली जिसमें से मुझे एक मेंडिंग की हो, कुछ फ्लिंट और कुछ आयरन के नगेट्स मिल गए। एंड मैंने यहाँ पे काफ़ी देर तक ट्राई किया कि मुझे यहाँ पे एक गोल्ड का ब्लॉक तो मिल जाए बट यहाँ से मुझे एक भी गोल्ड का ब्लॉक नहीं मिला। एंड केव से बाहर आने के बाद मेरे पास जितने भी ऑब्सिडियन थे, उसकी हेल्प से मैंने फटाफट से अपने लिए एक नेदर पोर्टल बनाना स्टार्ट कर दिया। एंड उसके बाद एक फ्लिंट एंड स्टील बना के मैंने पोर्टल को लाइट अप भी कर दिया। एंड उसके बाद एक शील्ड बना के मैं सीधे निकल गया नेदर पोर्टल के ज़रिए नेदर वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए। नेदर में पहुँचे गए मैंने अपने स्पॉन पॉइंट को चेक किया तो मैंने देखा ये काफ़ी ठीक ठाक सा स्पॉन पॉइंट था, ना ही कोई ज़्यादा अच्छा था, ना ही कोई ज़्यादा बुरा था। एंड चलते चलते गए मुझे यहाँ पे जस्ट सामने मेरे यहाँ पे एक वाफ फॉरेस्ट वाला बायोम मिल चुका था। एंड इसके जस्ट बाजू में मुझे यहाँ पे क्रिम्सन वाला भी बायोम मिल चुका था, जहाँ पे एक नेदर फोर्ट्रेस भी था, यानी कि मैं फाइनली एक नेदर फोर्ट्रेस भी मिल चुका था। मैं फटाफट से फोर्ट्रेस के अंदर चले गया, अंदर पहुँचते मुझे यहाँ पे एक चेस्ट मिली, जिसमें से मुझे कुछ गोल्ड और एक गोल्ड के हॉर्स का आर्मर मिल गया। एंड क्योंकि हम creeper थे तो हमें ना ही ब्लेज मार रहा था एंड ना ही स्केलेटन मार रहा था। एंड थोड़ा नीचे उतरते मुझे यहाँ से कोई नेदर what मिल गया, जिसे मैंने कलेक्ट कर लिया। एंड आगे बढ़ते मुझे यहाँ पे एक और चेस्ट मिली, जिसमें से मुझे एक डायमंड के हॉर्स का आर्मर दो सैडल मिल गए। एंड थोड़ा देर भटकते फाइनली हमें यहाँ पे अपने काम की चीज़ यानी कि ब्लेज का स्पॉनर मिल चुका था। यहाँ पे पहुँच के मैंने हमेशा की तरह एक एक करके सारे ब्लेजेस को मारना स्टार्ट कर दिया ताकि मुझे इनफ ब्लेज रॉड मिल सके।
एंड काफी सारे ब्लेजर्स को मारने के बाद इनफ ब्लेज रॉड कलेक्ट करके मैं फाइनली फोर्ट्रेस से बाहर आ चुका था। एंड ऐसे गाइस मैं नेदर में घूम रहा था थोड़ा बहुत नेदर को एक्सप्लोर करने के लिए। एंड तभी गाइस चलते चलते मुझे यहाँ पे एक बड़ा सा ब्लैक स्टोन बैस्टन मिल चुका था, इसलिए मैं फटाफट से बैस्टन के अंदर चले गया। अंदर पहुंचते मुझे यहाँ पे पहले कमरे में दो चेस्ट मिली, जहाँ पे पहली चेस्ट को चेकआउट करने पे यहाँ से मुझे रेयर वाली डिस्क मिली, कुछ एरोज मिले और एक क्रॉस बो मिल गया। एंड दूसरी चेस्ट को चेकआउट करने पे गया जहाँ से मुझे काफी सारे मैग्मा क्रीम, काफी सारे ऑब्सीडियन, कुछ बोन के ब्लॉक्स और एक गोल्ड की एक्स मिली। एंड उसके बाजू वाले कमरे में दो और चेस्ट थी, जहाँ पे पहली चेस्ट को चेकआउट करने पे यहाँ से मुझे कुछ और गोल्ड और एक गोल्डन एप्पल मिल गया। एंड इसके बाजू वाली चेस्ट में से मुझे काफी सारे एरोस, कुछ गोल्डन कैरेट्स, गोल्ड के ब्लॉक और एक एंशिएंट डेब्रिस भी मिल गया। एंड उसके बाद मैं नीचे उतरा तो मुझे यहाँ पे एक और चेस्ट मिली, जिसमें से मुझे एक एंशिएंट डेब्रिस और कुछ और मैग्मा क्रीम मिल गए। एंड मैं काफी ज्यादा नीचे आ चुका था एक ही खोज में कि मुझे यहाँ पे वो कुछ अजीब वाले ब्लॉक्स मिल जाए जिसके नीचे हमें इजीली काफी सारे गोल्ड के ब्लॉक्स मिल सकते थे, बट यहाँ से मुझे कुछ भी नहीं मिला। एंड आगे कुछ और चेस्ट को चेकआउट करने पे यहाँ से मुझे थोड़े बहुत और गोल्ड, कुछ ऑब्सीडियन, डायमंड की शॉवल, एक डायमंड की पिकैक्स और एक और एक एंशिएंट डेब्रिस मिल गया। एंड काफी देर तक ढूंढने के बाद गाइस फाइनली मुझे वो जगह मिल चुकी थी जिसके नीचे मुझे काफी सारे गोल्ड के ब्लॉक्स मिल गए, जिसे मैंने एक एक करके फटाफट से कलेक्ट कर लिया। एंड बाहर निकलते मुझे यहाँ पे कुछ पिगलिन्स दिख गए, तो मेरे पास जितने भी गोल्ड के ब्लॉक्स थे उनका इंगट बना के मैं सारे पिगलिन्स को देने लग गया ताकि वो लोग ट्रेड करके हमें अच्छा अच्छा माल दे सके।
One eternity later.
And काफी देर तक वेट करने के बाद फाइनली इनकी ट्रेड खत्म हो चुकी थी। एंड इन्होंने मुझे करीब कुछ इतना सारा सामान दे दिया था, जिसमें मुझे काफी सारे एंडर पर्ल्स मिले, काफी सारे लेदर मिले एंड और भी काफी सारी चीजें मिली, जिसे लेके मैं सीधा निकल गया ओवरवर्ल्ड के लिए। अपने विलेज में पहुंच के मैंने सबसे पहले मेरे पास जितना भी सामान था इन्वेंट्री में उसे मैंने चेस्ट में ट्रांसफर कर दिया। एंड मेरा खाना ऑलमोस्ट खत्म ही होने वाला था, तो मैं यहाँ पे एक एक करके सारे मॉब्स को मारने लग गया ताकि मुझे इनसे इनफ फूड मिल सके। एंड काफी सारा फूड कलेक्ट करने के बाद मैंने अपने सारे फर्नेस में थोड़ा थोड़ा करके सारे फूड को कुक करने के लिए रख दिया। एंड जब तक रात भी हो चुकी थी इसलिए मैं सीधा चले गया सोने के लिए। एंड नेक्स्ट डे की सुबह होते गाइस मैंने डिसाइड किया कि क्यों ना इस वर्ल्ड को थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करके अच्छी लूट को कलेक्ट करके लाया जाए। एंड साथ एक पिलेजर आउटपोस्ट ढूंढ के सारे पिलेजर्स को पीटा भी जाए। एंड तभी चलते चलते मुझे यहाँ पे प्यारा सा हॉर्स दिख गया, तो मैंने सोचा क्यों ना इसको टेम कर लिया जाए। एंड एक से दो बार ट्राई करने के बाद फाइनली ये हॉर्स टेम हो चुका था। एंड मेरे पास जो सैडल था और साथ ही डायमंड हॉर्स का आर्मर था मैंने उसे पहना दिया। एंड गाइस एक creeper हॉर्स को चलाते हुए काफी ज्यादा एपिक लग रहा था एंड साथ ही काफी ज्यादा हंसी भी आ रही थी। एंड उसे लेके मैं सीधा निकल गया इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए। एंड चलते चलते अपने पास में यहाँ पे एक डेजर्ट बायोम शुरू हो चुका था, जहाँ पे थोड़ा आगे बढ़ते ही मुझे यहाँ पे एक और एक डेजर्ट टेम्पल मिल चुका था। एंड उसकी चेस्ट को चेकआउट करने पे गाइस मुझे यहाँ से एक इंचेंटेड गोल्डन एप्पल मिल गया एंड साथ ही एक फायर एस्पेक्ट वाली बुक भी मिली। एंड और कुछ खास मुझे टेम्पल से मिला नहीं, इसलिए मैं यहाँ से आगे की तरफ बढ़ने लग गया। एंड ऐसे चलते चलते गाइस मुझे यहाँ पे एक डेजर्ट विलेज मिल चुका था। एंड डेजर्ट विलेज यानी कि गाइस भर भर के काफी सारे हेबल्स, तो मैंने यहाँ से भर भर के काफी सारे हेबल्स को कलेक्ट कर लिया। एंड आई थिंक हमें कभी भी अभी खाने की कमी नहीं होने वाली थी। एंड यहीं पे मुझे क्राफ्टिंग टेबल मिल गया, जहाँ पे मेरे पास जितने भी हेबल्स थे उनका वीट बना के मैंने अपने लिए काफी सारे ब्रेड्स बना लिए। एंड उसके बाद अपने हॉर्स को फिर से लेके मैं यहाँ से आगे की तरफ बढ़ने लग गया। एंड तभी गया चलते चलते मुझे यहाँ पे पानी के अंदर एक शिपरेक नजर आ गया, तो मैं सीधा शिपरेक की चेस्ट को चेकआउट करने लग गया, जिसके अंदर से मुझे काफी सारे वीट, काफी सारे पेपर एंड साथ ही काफी सारे लेदर के आर्मर मिले, वो भी काफी अच्छे इंचानमेंट वाले, बट ये स्टिल किसी काम के नहीं थे।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
एंड चलते चलते गाइस फाइनली मुझे यहाँ पे वो जगह मिल चुकी थी जिसके लिए मैं एक्सप्लोर करने के लिए निकला था, यानी कि एक पिलेजर आउटपोस्ट एंड मुझे इन सबसे बदला भी लेना था। एंड मैंने देखा कि इन्होंने जो है दो आयरन गोलम को भी बंद करके रखा था तो मैंने सबसे पहले एक एक करके दोनों आयरन गोलम को छुड़ा दिया। एंड आयरन गोलम के छुड़ाते ही हमारी और पिलेजर्स की फाइट यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी थी। एंड पिलेजर्स को अच्छे तरीके से पीटने के बाद मैं यहाँ पे ऊपर आ चुका था एंड चेस्ट को चेकआउट करने पे यहाँ से मुझे काफ़ी सारे लॉस काफ़ी सारा आयरन एंड साथ ही काफ़ी सारा वेट भी मिला। एंड अपना बदला पूरा करके मैं फाइनली अपने विलेज में भी वापस आ चुका था। एंड पिलेजर से लड़ते लड़ते जो है मेरी शील्ड टूट चुकी थी, इसलिए मैंने सबसे पहले अपने लिए एक शील्ड बना लिया एंड उनके दोनों किंग को मारने पे मुझे दो बैनर मिले, जिसमें से एक बैनर मैंने अपने शील्ड पे लगा दिया एंड अपनी शील्ड अभी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी दिख रही थी। एंड मेरे पास जो एक और एक बैनर था, उसे मैंने अपने घर के बाहर लगा दिया, जो कि हमें बताएगा कि हमने फाइनली पिलेजर्स को हरा दिया था। एंड उसके बाद मैं फिर से आ गया था कि मैं थोड़ी बहुत डायमंड्स की माइनिंग करने के लिए बट डायमंड को ढूंढते ढूंढते मुझे यहाँ पे सबसे पहले काफ़ी सारा आयरन मिल गया, जिसे मैंने माइन कर लिया। एंड साथ ही मुझे ऐसे भर भर के काफ़ी सारा कोल भी मिल गया, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, मेरे पास खत्म हो चुके थे तो मैंने सारे कोल को भी माइन कर लिया। एंड चलते चलते गाइस फाइनली मुझे यहाँ पे डायमंड्स मिल चुके थे, जिनको माइन करने पे यहाँ से मुझे एक ही बार में टोटल छह डायमंड मिल गए। एंड केव को एक्सप्लोर करते करते मुझे जो भी रिसोर्सेज मिलते जा रहे थे, मैं उसे माइन करते जा रहा था। एंड साथ ही मुझे जो भी डायमंड्स मिलते जा रहे थे, उसे भी मैं एक एक करके माइन करते जा रहा था। एंड काफ़ी सारे डायमंड्स माइन करने के बाद मेरे पास टोटल 39 डायमंड्स हो चुके थे। एंड साथ ही मेरे पास कुछ पुराने डायमंड्स भी थे, जिसकी हेल्प से मैंने सबसे पहले अपने लिए फुली डायमंड का आर्मर बना दिया। एंड बचे हुए डायमंड की हेल्प से मैंने अपने लिए डायमंड की एक्स बना दिया। एंड इसी के साथ अब अपने पास एक फुली डायमंड का आर्मर भी आ चुका था। एंड उसके बाद एक बुक बना के मैंने अपने लिए एक इंचाइनमेंट टेबल बना दिया। एंड उसे मैक्स करने के लिए अभी मुझे बुक शेल्फ की ज़रूरत थी। एंड तभी मैंने देखा कि मेरे सारे शुगर केन्स यहाँ पे ग्रो के रेडी टू हार्वेस्ट हो चुके थे। तो मैंने यहाँ से सारे शुगर केन्स को हार्वेस्ट कर लिया। एंड उसकी हेल्प से मैंने अपने लिए काफ़ी सारे बुक्स बना के उसे प्लैंक्स में मिला के मैंने अपने लिए काफ़ी सारे बुक शेल्फ बना लिए। एंड उसकी हेल्प से मैंने फटाफट से अपने इंचेंटमेंट टेबल को मैक्स लेवल पे सेटअप कर दिया। एंड अब बारी आ चुकी थी अपनी सारे चीज़ों को इंचेंट करने की, जिसके लिए मुझे एक्सपीस की ज़रूरत थी। इसलिए मैं आ गया था नेदर में। एंड नेदर में पहुँच के मैं कॉर्ड्स को माइन करने लग गया ताकि मुझे इनफ एक्सपीस मिल सके। एंड कॉर्ड्स को माइन करके एक्सपीस कलेक्ट करने का तरीका मुझे काफ़ी ज़्यादा ईजी और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड इनफ एक्सपीस कलेक्ट कर लेने के बाद मैंने अपने शॉवल अपनी एक्स को इंचेंट कर लिया। एंड उसके बाद मेरे पास जो एक्सपीस बच चुकी थी, उसकी हेल्प से मैंने अपने बचे हुए आर्मर को भी इंचेंट कर लिया।
One minute, 37 seconds later.
And quartz को माइन करते करते मेरी जो पिकेक्स टूट चुकी थी, इसलिए मैंने अपने लिए एक नई डायमंड की पिकेक्स बना दिया एंड मैंने उसे इंचेंट कर दिया। एंड साथ ही एक बो भी बनाया एंड मैंने उसे भी इंचेंट कर दिया। एंड फाइनली अब अपना फुली डायमंड का आर्मर यहाँ पे इंचेंट होकर रेडी हो चुका था।
एंड गाइस अभी काफ़ी टाइम हो चुका था एंड अब हम विलेजर भी नहीं रहे तो हम ज़्यादा टाइम तक अपने विलेज में नहीं रह सकते थे। एंड अब बारी आ चुकी थी अपने लिए एक प्यारा और खूबसूरत सा हाउस बनाने की। एंड घर बनाने के लिए मुझे सबसे पहले नॉर्मल कोबल स्टोन की ज़रूरत थी, जो कि मैंने अपनी मेंडिंग वाली पिकेक्स का इस्तेमाल करते हुए कलेक्ट कर लिया। एंड साथ ही मुझे कुछ स्टोन की भी ज़रूरत थी। एंड अच्छी बात है कि मेरी पिकेक्स पे सिल्क टच लगा हुआ था, इसलिए मैंने सारे स्टोन को भी कलेक्ट कर लिया। एंड बाकी रिसोर्सेज के लिए मुझे काफ़ी सारे ओक लॉक्स की एंड साथ ही मुझे काफ़ी सारे स्प्रूस वाले लॉक्स की ज़रूरत थी, इसलिए मैंने कई दिन स्पेंड करके काफ़ी सारे ओक लॉक्स एंड साथ ही काफ़ी सारे स्प्रूस वाले लॉक्स को भी चॉप कर लिया। एंड सारे रिसोर्सेज कलेक्ट करने के बाद मैंने फाइनली अपना प्यारा सा हाउस बनाना स्टार्ट कर दिया।
You, you've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you, you've hit your fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire, burn. A thirst and desire, you transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn. A thirst and desire, you transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.
And finally guys हमारा प्यारा सा हाउस यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड गाइस अब बारी आ चुकी है अपने आप को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाने की, यानी कि अपने आप को फुल्ली नेथराइट में कवर करने की। इसलिए मैं आ गया था नेदर में एंड नेदर में पहुँच के मैंने अपनी एंशिएंट डेब्रिस की स्ट्रिप माइनिंग करना स्टार्ट कर दिया। एंड मेरे पास और कोई ऑप्शन था नहीं, मैं अपने विलेज से बेड नहीं चुरा सकता था। इसलिए मैंने काफ़ी देर तक यहाँ पे स्ट्रिप माइनिंग करते गया। एंड मुझे जो भी एंशिएंट डेब्रिस मिलते जा रहे थे, उसे मैं एक एक करके माइन करते जा रहा था। एंड स्ट्रिप माइनिंग करने में मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया। बेड्स और टीएनटीज को फोड़ने में हमें इजीली एंशिएंट डेब्रिस मिल जाते थे बट स्ट्रिप माइनिंग करने में कभी कभी जो एंशिएंट डेब्रिस छूट भी जाते थे।
Three weeks later.
But ऐसे ही काफ़ी देर की माइनिंग करने के बाद मैंने जैसे तैसे करके जो टोटल 37 एंशिएंट डेब्रिस कलेक्ट कर लिए थे, जिसे मैंने अपने तीनों ब्लास्ट फर्नेस में थोड़ा थोड़ा करके स्मेल्ट करने के लिए रख दिया। एंड उन्हें गोल्ड के साथ कंबाइन करके मैंने जो है टोटल नाइन नेथरेट के इंगट बना दिए, जिसकी हेल्प से मैंने सबसे पहले अपने पूरे आर्मर को नेथरेट में कन्वर्ट कर दिया। एंड मेरे पिकेक्स और एक्स की हेल्थ काफ़ी ज़्यादा कम थी तो मैंने सबसे पहले दोनों को रिपेयर कर लिया। एंड उसके बाद मैंने अपने सारे टूल्स को भी नेथरेट में कन्वर्ट कर दिया। एंड इसी के साथ अब अपने पास एक तगड़ा फुल्ली इंचेंटेड नेथरेट का आर्मर भी आ चुका था। एंड मेरे पास जितने भी ब्लेज रॉड थे, उसका ब्लेज पाउडर बना के मैंने अपने लिए काफ़ी सारे आई ऑफ़ एंडर बना दिए, क्योंकि अब बारी आ चुकी थी एंडर ड्रैगन को हराने की। एंड मैं ड्रैगन को इसलिए हराना चाहता था क्योंकि मैं जो काम विलेजर बन के नहीं कर पाया, वो मैं creeper बन के कर सकता था। एंड उसके बाद डायरेक्शन ढूंढ के मैं सीधा निकल गया यहाँ से स्ट्रॉन्ग को ढूँढने के लिए। चलते चलते मैं यहाँ पे एक जगह पे रुक गया एंड जैसे मैंने अपने आई ऑफ़ एंडर को फेंका तो मैंने देखा कि अपने आई ऑफ़ एंडर जैसे इसके नीचे जा रही थी तो मैं यहाँ से सीधा नीचे की तरफ़ डिग डाउन करने लग गया। एंड थोड़ा देर माइनिंग करते ही फाइनली मुझे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग भी मिल चुका था। स्ट्रॉन्ग में घूमते घूमते मुझे यहाँ पे एक स्पाइडर का स्पॉटर मिल चुका था, जिसकी चेस्ट को चेकआउट करने पे यहाँ से मुझे एक गोल्ड एक गोल्डन एप्पल मिल गया एंड दूसरी चेस्ट में से मुझे सिर्फ़ और सिर्फ़ कूड़ा ही मिला। एंड थोड़ा देर ढूँढने के बाद ही फाइनली मुझे यहाँ पे एंड पोर्टल भी मिल चुका था, जहाँ पे पहुँच के मैंने सबसे पहले स्पॉनर को तोड़ दिया एंड उसके बाद एक एक करके सारे आई एंडर को लगा के मैंने अपने पोर्टल को एक्टिवेट कर दिया। एंड उसके बाद अपने सामान को अरेंज करके मैं सीधे निकल गया एंड में एंडर ड्रैगन को हराने के लिए। एंड मैं पहुँचते गए मैंने अपनी बो का इस्तेमाल करते हुए एक एक करके सबसे पहले सारे एंड क्रिस्टल को फोड़ना स्टार्ट कर दिया। एंड जैसे सारे एंड क्रिस्टल फूट चुके थे एंड जैसे एंडर ड्रैगन नीचे आया, मैंने सबसे पहले उसके पेट पर अटैक करना स्टार्ट कर दिया एंड उसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा कम कर दी। एंड क्योंकि वो जल्दी नीचे नहीं बैठ रहा था, इसलिए अपनी बो का इस्तेमाल करते हुए भी मैंने उस पर काफ़ी सारे अटैक्स करके उसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा कम कर दी। एंड उसके बाद मैं उसके हेड पे अटैक करने लग गया एंड उसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा ऑलमोस्ट कम हो चुकी थी एंड वो मरने ही वाला था बट एंड मोमेंट पे उसने मुझे उड़ा दिया एंड मैं सीधा ऑक्सीजन के पिलर पे पहुँच गया। एंड मेरे नीचे उतरने तक वो उड़ भी गया बट अपनी बो का इस्तेमाल करते हुए मैंने दो से तीन शॉट मार दिए एंड मैंने फाइनली एंडर ड्रैगन का गेम यहाँ पे खत्म कर दिया। एंड यहाँ से सारे एक्सपीस बटोर लेने के बाद मैं सीधा निकल गया ओवरवर्ल्ड के लिए। एंड गाइस अब बारी आ चुकी थी अपना आखिरी बदला लेने की, यानी कि विच को हमेशा हमेशा के लिए खत्म करने की। एंड थोड़ा देर ढूँढने पर ही गाइस फाइनली मुझे उसका विच हट भी मिल चुका था। एंड ये दूर से काफ़ी ज़्यादा क्रीपी दिख रहा था। एंड I think विच भी यहाँ पे अभी के लिए नहीं थी। एंड जैसे मैं विच हट के अंदर गया तो मैंने देखा यहाँ पे एक विलेजर लेटा हुआ है। एंड ऐसा लग रहा था इस पे कोई एक्सपेरिमेंट चालू था। एंड यहाँ पे जो है creeper के हेड भी लगे हुए थे। I think ये विच जो है इस विलेजर को भी creeper बनाने वाली थी। एंड यहाँ पे एक ब्रूइंग स्टैंड भी था, जिसको चेकआउट करने पे मैंने देखा कि इसके अंदर रखे हुए थे कुछ तगड़े वाले केमिकल एक्स नाम के potion and I think witch इसी का इस्तेमाल करते हुए सारे विलेजर को जो है creeper बना रही थी। एंड उसके बाद मैंने उस विलेजर को उठाया एंड उससे मैंने पूछा तो उसने मुझे बताया कि विच ने जो है उसे बहला फुसला के यहाँ पे लेके आई थी एंड वो उस पर कोई एक्सपेरिमेंट कर रही थी एंड वो एक्सपेरिमेंट पूरा होने से पहले हम यहाँ पे आ चुके थे। एंड ये थोड़ा पढ़ा लिखा बंदा था एंड उसे थोड़ी बहुत पोशन की नॉलेज थी तो इसने मुझे बताया कि इस ब्रूइंग स्टैंड के अंदर जो केमिकल एक्स नाम का पोशन है एंड विच इसी का इस्तेमाल करते हुए सबको creeper बना रही थी। इसलिए मैंने सबसे पहले यहाँ से विलेजर को छुड़ा के यहाँ से भगा दिया। एंड मेरे पास जो तीन केमिकल एक्स नाम के पोशन थे, उसे मैंने अपनी ब्लास्ट वाले एबिलिटी का इस्तेमाल करते हुए हमेशा के लिए तबाह कर दिया। एंड अब बारी आ चुकी थी विच से अपना बदला लेने की, इसलिए उसके हट के जस्ट नीचे मैं यहाँ पे एक ट्रैप बनाने लग गया। एंड थोड़ा देर वेट करते फाइनली यहाँ पे विच भी वापस आ चुकी थी। एंड जैसी वो अपने हट के अंदर गई, मैंने फटाफट से लीवर को एक्टिवेट करके अपने ट्रैप को एक्टिवेट कर दिया। एंड तभी यहाँ पे एक तगड़ा वाला धमाका हुआ, जहाँ पे विच के साथ ही उसका विच हट भी यहाँ पे खत्म हो चुका था। एंड साथ ही उसके जो सपने थे विलेजर को creeper बनाने के, वो भी सपने खत्म हो चुके थे। एंड फाइनली हमारा जो बदला था, वो भी अब पूरा हो चुका था। बट जैसे मैं अपने घर पे पहुँचा, मुझसे मिलने के लिए यहाँ पे एक विलेजर आया एंड उसने मुझे बताया कि जिस विलेजर की हमने जान बचाई थी, वो और कोई नहीं, इसका छोटा भाई था। एंड उसे लग रहा था उसका भाई अब हंड्रेड परसेंट creeper बन जाएगा एंड उसे ठीक करने के लिए वो सालों से मेहनत कर रहा था ताकि वो कोई ऐसा पोशन बना सके जिससे वो उसे वापस से जो है विलेजर बना सके। एंड उसने जो वो पोशन बना भी लिया था बट वो एक्सपेरिमेंट कंप्लीट होने से पहले हमने उस विलेजर को बचा लिया था। एंड क्योंकि हमने उसके भाई को बचाया था तो उसने मुझे कहा कि वो भी मुझे फाइनली एक विलेजर बना सकता है। इसलिए उसने मुझसे कहा कि उसके घर के जस्ट नीचे उसने एक सीक्रेट रूम बनाया तो मैं वहाँ पे आ जाऊँ। इसलिए मैं फटाफट से उसके सीक्रेट रूम पे चले गया। एंड उसके सीक्रेट रूम पे पहुँचते मैंने देखा कि उसने जो है यहाँ पे एक तगड़ा वाला लैब बना के रखा था।
एंड कुछ देर वेट करते ही फाइनली वो विलेजर भी यहाँ पे आ चुका था एंड उसने मुझसे कहा कि ये पोशन बनाने में उसे काफी ज्यादा टाइम लग गया एंड ये पोशन पढ़ते मैं बेहोश भी हो जाऊंगा। एंड उसके बाद उसने अपना तगड़ा वाला पोशन निकाला एंड मेरे ऊपर छिड़क दिया एंड कुछ देर वेट करते ही मैं यहाँ पे बेहोश हो चुका था। एंड जैसे मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि हमारे जस्ट सामने यहाँ पे वो विलेजर खड़ा था एंड वो काफी ज्यादा खुश भी था। एंड उसने मुझे बताया कि फाइनली हमारा एक्सपेरिमेंट यहाँ पे काम कर गया एंड मैं फाइनली creeper से यहाँ पे एक नॉर्मल विलेजर बन चुका था। एंड काफी टाइम बाद अपने आप को विलेजर बन के देखने में मुझे काफी ज्यादा खुशी भी हो रही थी। एंड इसी के साथ गाइस फाइनली हमने सर्वाइव कर लिया था 100 डेज एज अ creeper, वो भी हार्डकोर में। सो उम्मीद करते गाइस आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो पे मैं एम करता हूँ सेवन थाउजेंड लाइक्स का, मुझे उम्मीद है आप इसे जल्द से जल्द कंप्लीट कर दोगे। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, टिल then good bye.